हेलो माय डियर फ्रेंड्स, आज हम पढ़ रहे हैं हमारी worksheet number seventy one social science की। चैप्टर हमारा थर्ड है Nazism and the rise of Hitler, उसके रिवीजन कर रहे हैं। हमें टू पैराग्राफ दिए हुए हैं और पैराग्राफ में से पहले हमें पैराग्राफ हमें रीड करना है, उसके बाद कुछ क्वेश्चन दिए हुए हैं उनके हमें आंसर्स करने हैं। पहला पैराग्राफ पढ़ते हैं। First World War left deep imprint on the European society and the polity. First World War ने बहुत ही अपने डीप इंप्रेशन डाले थे यूरोपियन सोसाइटी और पॉलिटिक्स के ऊपर। Social soldiers came to place above the civilians. Soldiers को सिविलियंस के ऊपर रखा गया, उनकी ज़्यादा सम्मान दिया जाए जाने लगा, क्योंकि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में सोल्जर्स ही लड़ाई लड़े थे, इसलिए उनका सम्मान जो है बढ़ गया था। Politician and public laid great stress on the need of man to be aggressive, social strength, strong and the masculine. पॉलिटिशियनों का ये कहना था कि जितने भी अब आदमी होने चाहिए वो सारे अग्रेसिव होने चाहिए, स्ट्रांग होना चाहिए और मस्कुलाइन होने चाहिए, ताकि वो क्या कर सके, वॉर में अच्छे से लड़ सके। The media glorified trench life. Media ने क्या किया, ट्रेंच जो लाइफ है उसको बहुत अच्छे से ग्लोरीफाई किया, बट वहाँ पे ट्रुथ क्या था कि जो ट्रेंच लाइफ है बहुत ज़्यादा मिसरेबल थी। वहाँ पर जितने भी सोल्जर्स थे वो रैट के साथ रह रहे थे, वैसे रैट्स जो कि क्रॉप्स के ऊपर भी फीड कर सकते थे, और साथ ही साथ ये पॉइजनस गैस को फेस कर रहे थे, और साथ ही साथ इन एनिमी की सेलिंग भी फेस कर रहे थे, यानी कि एनिमी की जो गोला बारूद हो रहा था दुश्मनों उसके ऊपर गिराते जा रहे थे। और अपने जितने भी वहाँ पे उनके को फ्रेंड्स थे, जितने भी उनको सबको क्या मरते हुए देख रहे थे। Aggressive war propaganda and the national honour of the occupied centre stage in the public sphere. Public में क्या था, सिर्फ अभी दो ही चीज़ बन गए थे कि एक तो अग्रेसिव वॉर प्रोपेगेंडा होना चाहिए और साथ ही साथ नेशनल का और ऑनर होना चाहिए। ये दो मेन वर्क रह गए थे, बाकी सारी चीज़ों को पीछे छूट गई थी। और उसके साथ ही साथ पॉपुलर सपोर्ट मिला था कंजर्वेटिव डिक्टेटरशिप को। Democracy was indeed a young and fragile idea which could not survive the instability of the inter war Europe. Democracy अब इस टाइम पे क्या था, बहुत ही कोमल और नाजुक था। इसका मैं कहने का मतलब है डेमोक्रेसी अभी बहुत ही क्या था, एक फ्रेगाइल आइडिया था, जिससे को यूरोप में अभी लड़ाई हो रही है तो उस टाइम पे इसे ज़्यादा प्रेशर नहीं मिला। इसे कहा गया है कि इसे डेमोक्रेसी को दबाया गया उस टाइम पे, क्योंकि अभी कैसा नेता चाहिए, ऐसा नेता चाहिए जो कि लड़ सके और अच्छे से काम कर सके, इसलिए डेमोक्रेसी का कोई मतलब ही नहीं रहेगा कि भाई जो अच्छा काम करेगा वही आगे बढ़ेगा। तो वहाँ उस टाइम पे ऐसा प्रोसेस था। क्वेश्चन आंसर करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन कहता है which of the following left deep imprint of the European society and the polity. तो आपका आंसर है D, first world war. Second है rewrite the sentence after correction. Civilian came to place above soldiers during the first world war. तो आपको क्या आएगा, आप यहाँ इन दोनों वर्ड को स्विच कर दीजिएगा, सोल्जर्स आगे आएगा, सिविलियंस बाद में आएगा। ओके, यहाँ आपका सोल्जर्स एंड देन आपका सिविलियंस।
थर्ड आपका कहता है fill in the blanks. In reality soldiers live in dash lives in the trenches. Trenches में सोल्जर्स कैसे रह रहे थे? तो सोल्जर्स कैसे रह रहे थे वहाँ पर? मिसरेबल कंडीशन में रह रहे थे। फोर्थ है आपका why whose life were miserable during the first world war and why. किस, किन की लाइफ जो थी मिसरेबल थी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में और क्यों थी? तो इसका आंसर देखिए आप। Soldiers lives were miserable during first world war because they trapped with the red feeding on crops and with witness their rank reduce rapidly and face poisonous gas and the enemy shelling. ठीक है, और आपका पांचवा क्वेश्चन, पांचवा क्वेश्चन आपको देखिए, आपको सिर्फ फोर ही आंसर्स करने हैं, do any four, तो आप फोर ही को आंसर्स कीजिएगा। ठीक है, अब देखिए सेकंड वाला हम पढ़ते हैं। सेकंड वाला क्या है, हिटलर के ऊपर है कि हिटलर एक क्या था, पावरफुल स्पीकर था। His passion and the his word move people. इसके जो पैशन था और जिसके वर्ड थे वो लोगों को हिला के रख देते थे, इतने अच्छा वो बोलता था। He promised to build a strong nation, उसने वादा किया था कि वो एक स्ट्रॉन्ग नेशन बनाएगा, अंडो करेगा injustice of the Versailles, Versailles treaty में जो भी इनजस्टिस हुए उसको वो अंडो करेगा और साथ ही साथ जो जर्मन पीपल की जो डिग्निटी है उसे वापस रिस्टोर करने की कोशिश करेगा। He promise employment for the, uh, those who looking for the work. उसने ये पूरा विश्वास दिलाया कि मैं क्या करूँगा, जितने भी जो वर्क ढूँढने वाले हैं उन सभी वर्कर्स को मैं क्या दूँगा, काम दूँगा और साथ ही साथ जितने भी यूथ है उनके लिए एक सिक्योर फ्यूचर तय करूँगा। He promised to beat all the foreign influence and resist all the foreign conspiracy against Germany. और उसने ये भी कहा कि जितने भी फॉरेन फॉरेन जो कॉन्स्पिरेंसी है सभी को क्या कर देगा, खत्म कर देगा, सभी को मुंह तोड़ जवाब देगा। Hitler devised a new style of politics. Hitler ने एक नई पॉलिटिक्स बनाई थी। He understood the significance of rituals and the spectacles in the mass mobilization. उसने ये समझ लिया था कि जो मास मोबिलाइजेशन यानी सभी लोगों का जन समर्थन हासिल करना कितना जरूरी है, सभी को एक्यूमुलेट करके ही वो क्या कर सकता है, अगर अगर अपनी पार्टी को उसे आगे बढ़ाना है तो सभी लोगों का उसे क्या चाहिए होगा, एक्सेप्टेंस चाहिए होगी। Nazis held massive rally and the public meeting to demonstrate the support for the Hitler instil a sense of unity among the people. Nazis ने क्या की थी, मैसिव रैलियां निकाली थी, साथ ही साथ पब्लिक मीटिंग की थी ताकि ये बताने के लिए कि जो हिटलर है वो काफ़ी अच्छा इंसान है और वो सभी लोगों के अंदर यूनिटी ला सकता है। The red banner with the swastika, the Nazi salute and the rituals round of applause after the speech were all the part of spectacle of power. देखिए एंडिंग में क्या होता था कि जो भी, अ, स्वास्तिक के रेड बैनर्स होते यानी कि लाल झंडे और साथ साथ नाजी का सैल्यूट और साथ ही साथ रिचुअल्स होता था कि स्पीच खत्म होने के बाद आपको तालियाँ बजानी है। तो ये सारे जो थे वो पावर शो करने का एक तरह का उनका एक प्रोग्राम था। ठीक है, अब फिलिंग द ब्लैंक्स पहले करते हैं हम। इसका फर्स्ट क्वेश्चन है कि फिलिंग द ब्लैंक्स है, Hitler devised a new style of politics. Straight true और फॉल्स, तो Hitler was not a powerful speaker, तो यहाँ पर गलत है, वो एक पावरफुल स्पीकर था। थर्ड है, which measure did Nazi adopt the demonstration of the support for Hitler.
हिटलर के सपोर्ट के लिए नाजिस ने क्या किया? तो देखिए इसका आंसर है मैसिव रैली और पब्लिक मीटिंग की, जिसकी वजह से क्या हो सका, उसने हिटलर को सपोर्ट करने की कोशिश की। Rewrite correctly the red banner with the swastika, the Nazi salute and the ritual sound of the applause after the speech were all the part of peace, speckle of the peace. तो नहीं, आपका लास्ट में आंसर क्या आएगा आपका, यहाँ पे देखिए आपका आंसर है ये वाला, और are the speckle of power. Okay friends, यहाँ पे हमारा वीडियो कंप्लीट होता है। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा, उसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.